Hello guys, welcome back to YouTube channel of team seven. और इस पर्टिकुलर वीडियो में हम प्रीव्यू करने वाले हैं Gujrat Giants vs Bengaluru Bulls का मैच, जो कि pro kabaddi लीग में मैच नंबर 54 के रूप में खेला जाने वाला है। क्या कुछ दोनों टीम से स्टार्टिंग सेवन रहेगी और सब्सटीट्यूशन क्या रहने वाले उन सब के बारे में हम बात और डिस्कस करना है इस वीडियो में। कौन सा प्लेयर सब्सटीट्यूशन से हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है जो कि आके हमें लेस क्रेडिट में अच्छे खासे पॉइंट्स देकर जा सकता है, सब कुछ हम लोग बात और डिस्कस करना है इस वीडियो में। एंड तक आपको ये वीडियो को पूरा देखना है, एकदम आपको डिटेल में एनालिसिस मिलेगा। अगर आपको पसंद आता तो एक लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी जल्दी हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना है। और आगे अगर मैं बताऊँ तो ये मैच एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। क्यों इंपॉर्टेंट रहने वाला है उसके बारे में बता दें, लेकिन उसके पहले मैं आपको एक बात बता दूँ कि अगर अभी तक आपने हमारे telegram चैनल को ज्वाइन नहीं किया तो जल्दी हमारे telegram चैनल को ज्वाइन कर दीजिए, जिसका लिंक हमने हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। अगर वो काम या वर्क नहीं कर रहा तो मैं आपको सिंपली एक अनदर और एक ईजी मेथड बता देता हूँ। तो गाइस जैसे कि आप देख सकते हो, सबसे फर्स्ट स्टेप है कि आपको telegram का ऐप ओपन करना है, then search bar पे क्लिक करके आपको सर्च कर देना है teams4win_alok। जैसे आप सर्च करोगे ग्लोबल सर्च में आपको जो सबसे टॉप पे चैनल आएगा या रिजल्ट आएगा टॉप रिजल्ट, उसके ऊपर आपको क्लिक करके ज्वाइन हो जाना है। जैसे आप ज्वाइन हो जाओगे आपको पता लगेगा कि हम लोग ऑल स्पोर्ट्स कवर करते हैं, चाहे वो क्रिकेट हो, फुटबॉल हो, बास्केटबॉल हो या कबड्डी हो। सो जल्दी जाकर जुड़ जाए हमारे telegram चैनल पे। और मैं बस आपको एक ही चीज़ बोलूँगा कि अगर आप हमें फॉलो कर रहे हो तो मॉर्निंग से लेकर रात तक हम लोग जितने भी मैचेस खेले सारे ही मैचेस को फॉलो करना है आपको, और फिर आपको पता लगेगा हमारा विनिंग रेशियो जो कि सेवेंटी टू एट्टी परसेंट के आसपास जा रहा है। सो प्लीज़ ऐसा कुछ कीजिए आप, और अगर आपको हम हमें सपोर्ट करना है, हमारा काम अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ लाइक भी कर दीजिएगा इस वीडियो को, जिससे हमें बहुत ज़्यादा मदद और हेल्प मोटिवेशन मिलने वाला है। सो, चलिए दोस्तों वापस हम बात कर लेते हैं इस इंपॉर्टेंट मैच के बारे में। तो गाइज़ ये मैच गुजरात वर्सेस बेंगलुरु के बीच में खेले जाने वाला है। इसका डेट एंड टाइम होगा फोर्टीन जनवरी जो कि कल है, और टाइमिंग होगी एट थर्टी पी एम और दिन का सेकंड मैच होगा। फर्स्ट मैच का वीडियो हमने बना दिया, अगर अभी तक आपने वो नहीं देखा है तो जल्दी जाके देख लीजिए सेवन थर्टी के पहले, क्योंकि वो मैच की डेडलाइन सेवन थर्टी रहने वाला है। वेन्यू होगा शेरेटन ग्रैंड वाइटफील्ड बेंगलुरु में। सो अभी तक के सारे मैचेस ऑलमोस्ट यहाँ पर ही खेले गए और आगे भी यहाँ पर ही खेले जाने वाले हैं। हेड टू हेड के बारे में बात करें तो इन दोनों ही टीम्स के बीच बीच में अभी तक छः मुकाबले खेले गए, जहाँ पर गुजरात ने जीते हैं तीन, बेंगलोर ने जीते हैं दो और टाई हुआ है सिर्फ एक। सो कांटे की टक्कर वाले मुकाबले हमें देखने मिले हैं। अगर हम बात करें तो thirty one eight दो हज़ार उन्नीस, thirty one eight zero eight वहाँ पर एक मैच हुआ था जहाँ पर गुजरात ने ट्वेंटी थ्री थर्टी टू से मुकाबले को अपने नाम किया था। वो ऑलमोस्ट वन साइडेड हुआ था और सेकंड वाला भी यहाँ पर गुजरात ही जीता था, वो भी वन साइडेड हुआ था, फोर्टी टू ट्वेंटी फोर से मुकाबले को अपने नाम किया था। सो होपफुली हमें यही देखने मिल सकता है, क्योंकि जो गुजरात की रेडिंग यूनिट है वो मुझे फिलहाल अच्छी खासी नज़र आ रही है, साथ ही साथ उनकी डिफेंसिव यूनिट भी अच्छी खासी है। सो अगर हम देखेंगे आगे गुजरात की तरफ से, तो अगर हम गुजरात की स्टार्टिंग से अगर बात करें तो राकेश नरवाल जो कि रेडर रहने वाली है हमें स्टार्टिंग में नजर आएगी, उनके साथ सुनील कुमार जो कि डिफेंडर है, परवेश वैसवाल जो कि डिफेंडर है, महेंद्र राजपूत रेडर और राकेश ऑलराउंडर से हमें खेलते हुए नजर आएंगे ऑलराउंडर डिपार्टमेंट से, अंकित और डिफेंडर और सुमित डिफेंडर। सो इनकी कुछ स्टार्टिंग से ऐसी हो सकती है। अब देखिए इनकी जो सब्सटीट्यूशन है थोड़ी सी इंटरेस्टिंग है। अजय कुमार जो कि रेडर रहने वाले हैं, राथन के ये भी रेडर, प्रदीप कुमार रेडर, सोलेमन पहरवाली डिफेंडर और हडी ओस्टोरक ऑलराउंडर। सो ऐसी कुछ रहेगी। अब मुझे लगता है कि अजय कुमार जो ये थोड़े से इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। उनके साथ साथ अगर हम बात करें तो पहलवानी अगर उनको मौका मिलता है तो ये इंटरेस्टिंग प्लेयर है, मैं आपको इनके बारे में और थोड़ा आगे बताऊंगा। इंपॉर्टेंट प्लेयर और राथर के भी एक अच्छे रेडर हो सकते हैं। सो ऐसा कुछ हमें देखने मिलने वाला है गुजरात के स्टार्टिंग सेवन और ऑप्शन ऑफ सब्सटीट्यूट से। वही अगर हम आगे बात करें बेंगलुरु से तो इनकी जो रेडिंग यूनिट है बहुत ज़्यादा तगड़ी है, जहाँ पर पवन शेरावत जो कि अच्छे खासे ले और फॉर्म में नजर आ रहे हैं, जो कि डिफेंसिव भी है, तगड़े हैं और अटैकिंग भी अच्छे खासे है। सो पवन राइट रेडर से हमें रेडिंग करते हुए नजर आएंगे, मयूर कदम राइट कवर से हमें डिफेंडिंग करते हुए नजर आएंगे, महेंद्र सिंह जो कि डिफेंडर और बहुत ज़्यादा अच्छे डिफेंडर है, क्योंकि ये एक इतने तगड़े डिफेंडर है कि अगर ये अकेला चल जाता तो सामने वाली सारी सा, सामने वाली सारी टीम्स को धराशायी कर सकता है। फिर सामने का जो रेडर हो कितने पावरफुल क्यों ना हो। भरत अच्छे रेडर है, चंद्र रंजीत लेफ्ट रेडर रहने वाले, ये अमन लेफ्ट कॉर्नर से रहने वाले हैं और सौरभ नंदन राइट कवर कवर से रहने वाले हैं। सो, ऐसे कुछ देखने मिल रहा है हमें बेंगलुरु टीम से। वो अगर हम आगे बात करें सब्सटीट्यूट ऑप्शंस तो दीपक नरवाल जो कि रेडर है, उनके साथ साथ जीबी मोरे ये भी एक रेडर है। अब देखिए जीबी मोरे भी एक इंपॉर्टेंट प्लेयर रहने वाले हैं, मोस्ट प्रॉब्ली ऑलराउंडर है, क्योंकि डिफेंडिंग से भी अच्छे पॉइंट दे सकते हैं। हालांकि इस सीज़न में अभी तक डिफेंडिंग से कुछ किया नहीं है ज़्यादा, लेकिन इंपॉर्टेंट और अच्छे प्लेयर ज़रूर है। देन आगे अगर मैं बात करूँ मैक्सोडलो जो कि रेडर है, मोह, मोहित शेरावत इंपॉर्टेंट प्लेयर, अब सब्सटीट्यूट से ही हमें खेलते हुए नजर आएगा और मुझे लग रहा है कि ज़रूर आएगा इस मैच में भी और अच्छे पॉइंट्स हमारे लिए निकाल सकते हैं। लेकिन इनकी जो क्रेडिट रहने वाले वो थर्टीन या थर्टीन पॉइंट फाइव रहने वाले I guess. Ankit defender है जो कि अच्छे खासे डिफेंडर ये भी है। आगे अगर मैं बात करूँ तो Gujrat Giants के रेडिंग यूनिट से बात करेंगे, जैसे मैंने आपको बताया था स्टार्टिंग सेवन में से इनके जो रेडर्स रहने वाले हैं वो राकेश नरवाल रहने वाले हैं। अगर आप इनका रेडिंग फॉर्म देखोगे तो आपको बहुत ज़्यादा अच्छा नजर आएगा, जहाँ पर सात बारह नौ तेरह चार एक छः ज़ीरो ऐसे नज़र आ रहा है। सो थोड़े से इंपॉर्टेंट है वो। अगर मैं आगे देखूँ महेंद्र राजपूत, सो ये ठीक ठाक रहा इनका परफॉर्मेंस, कुछ अप एंड डाउन भी रहा है, थोड़ा सा नीचे भी चलते गए ऊपर भी चलते गए। वो अगर मैं बात करूँ राकेश जो कि ऑलराउंडर है, अब देखिए इन्होंने बहुत ज़्यादा सक्सेसफुली यहाँ पर कंट्रीब्यूट किया है लगभग हर मैच में कंसिस्टेंसी के साथ। एक मैच में तो 19 रेडिंग पॉइंट्स निकाल के दिए थे रेडिंग फॉर्म, सो बहुत ज़्यादा हो जाते हैं, उन्नीस इंटू एट करोगे आपको पता लगेगा बहुत ज़्यादा अच्छा प्लेयर और बहुत ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस उस मैच में इन्होंने निकाल के दिया था। सो राकेश नरवाल और राकेश जो ऑलराउंडर्स हैं ये अच्छे और इंपॉर्टेंट प्लेयर रहने वाले हैं। थोड़े से अगर आप डिफरेंशियल जाना चाहो जीएल में रिस्क लेके तो आप इन्हें ले सकते हो महेंद्र राजपूत को आपकी टीम में। मैं सजेस्ट नहीं करूँगा आपको उन्हें कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी देने का, मैं सजेस्ट करूँगा आप दोनों ही राकेश में से किसी एक को ज़रूर कप्तानी वाइस कप्तानी दे सकते हो जीएल में। बेंच से अगर मैं बात करूँ तो अजय कुमार जो कि रेडर रहने वाले हैं, रेडिंग फॉर्म अगर हम इनका देखेंगे तो ठीक ठाक नजर आएगा, जिसमें से एक मैच जो इनका गया था बहुत तगड़ा गया था, उसके बाद इनका जो फॉर्म है वो बहुत ज़्यादा ख़राब रहा था। राटन के अगेन अ रेडर, ज़्यादा मौका मिला नहीं, लेकिन जब जब मिला ठीक ठाक परफॉर्मेंस दिया है। प्रदीप कुमार जो कि सब्सिट्यूट से रहने वाले हैं और अभी तक इनका कुछ अच्छा रहा नहीं है। गुजरात जायंट्स के डिफेंडिंग यूनिट से अगर हम बात करें तो सुनील कुमार जो कि डिफेंडर रहने वाले हैं, ठीक ठाक है इनका ये कबड्डी का लीग, क्योंकि सिर्फ एक मैच में हमें ऐसे देखने मिल रहा है कि इन्होंने चार यहाँ पर टैकल किए होंगे, जिसमें से अगर चार टैकल करते हैं तो लगभग 80 पॉइंट्स के आसपास मिल जाता है और स्टार्टिंग सेवन में रहते हैं तो आठ पॉइंट उसके मिलते हैं, तो एटी एट ज़्यादा से ज़्यादा मैं पकड़ के चल रहा हूँ, इनका हाईएस्ट है फैंटेसी में। चलिए सेफ्टी के लिए आप नाइन्टी पकड़ लीजिए, उससे ज़्यादा मुझे लगता है इन्होंने कभी निकाले होंगे। उनके साथ साथ अगर मैं बात करूँ परवेश प्रवेश के बारे में तो ये एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है, बहुत समय से अभी pro kabaddi लीग खेलते आ रहा है और अच्छे खासा डिफेंडर भी है ये, कंसिस्टेंसी इसके पास भी है और इंपॉर्टेंट प्लेयर भी रहने वाला है। अंकित जो कि डिफेंडर है, ठीक ठाक रहा है, लास्ट के कुछ मैचेस खेला रहे, उसके पहले भी अच्छा खासा कुछ किया था। वो अगर मैं बात करूँ सुमित, तो इनका भी जो परफॉर्मेंस है वो अप एंड डाउन रहा है। सो गाइस आगे अगर मैं वही इनके बेंच स्ट्रेंथ से बात करूँ तो बेंच से सोलीमैन हमें खेलते हुए नजर आएंगे, लेकिन देखिए मौका मिलने के बाद भी इन्हें कुछ किया नहीं था, जो कि डिफेंडर है। और हेडी के बारे में बात करूँ तो एक ऑलराउंडर है जिन्होंने अभी तक ठीक ठाक परफॉर्मेंस दिया। इनका जो फॉर्म है वो डिफेंसिव फॉर्म है, एक बार चार टैकल इन्होंने यहाँ पर किए हुए, जहाँ पर एट्टी पॉइंट्स इन्होंने ज़रूर निकाल के दिए थे, उसके बाद ज़्यादा कुछ अच्छा देखने मिला नहीं है हमसे। तो ऐसा कुछ देखने मिल रहा है। वही अगर मैं आके बात करूँ तो बेंगलुरु बुल्स के अभी रेडिंग यूनिट से हम बात करेंगे। अब देखिए यहाँ से आपको बिल्कुल भी मिस नहीं करना है वीडियो को, क्योंकि आपको यहाँ पर सारी इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है। पवन शेरावत मुझे पर्सनली बहुत ज़्यादा पसंद है, क्योंकि रीडिंग के साथ साथ टैकल भी करते हैं। हमें दो मैचेस में करते हुए नजर आए, एक मैच में इन्होंने नाइनटीन रेडिंग से पॉइंट निकाल के दिए थे और एक मैच उसी मैच में दो टैकल भी किए थे, यानी कि इसके चालीस पॉइंट पकड़ लीजिए और इसके एट के हिसाब से अगर हम करेंगे तो बहुत ज़्यादा हो जाते हैं, लगभग वन फिफ्टी प्लस पॉइंट्स इन्होंने फैंटेसी के निकाल के दिए थे उस मैच में। इंपॉर्टेंट प्लेयर है, दोनों से ही कॉन्ट्रीब्यूशन दे सकता है ज़रूर टाइम आने पर। फिर सात प्लस एक टैकल पॉइंट भी था इनका। सो अच्छे प्लेयर है, इंपॉर्टेंट प्लेयर है, ज़रूर हमें टाइम टू टाइम पे अच्छे पॉइंट्स निकाल के देते हैं। सो अगर हम देखें कि भरत जो कि बोथ साइड रेडर है, मुझे भी पर्सनली बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं, लेकिन टीम इन्हें ज़्यादा मौका नहीं देती है I guess, लेकिन अगर देती है तो ये मेरे लिए अच्छे पिक होगा। और मैं अगर ये खेलते हुए उनको नजर आता है स्टार्टिंग सेवन में तो आप इन्हें ज़रूर वाइस कैप्टनसी या कैप्टनसी दे सकते हो, जो कि अच्छी खासी डिफेंसिव भी करते हैं और यहाँ पर रेडिंग भी कर लेते हैं। तो आप जैसे कि देख सकते हो रीडिंग से भी अच्छा क्या है, डिफेंसिव से भी अच्छा किया हुआ है इन्होंने। चंद्रन रंजीत की बात करें तो लेफ्ट रेडर्स ये रहने वाले, ये भी एक ठीक ठाक प्लेयर है।
अच्छे खासे सिर्फ एक मैच अभी तक ऐसा गया जहाँ पर इन्होंने रेडिंग से कुछ पॉइंट्स निकाल के ना दिए हो। जीबी बोरे के बारे में मैंने आपको बताया जो कि बेंच से रहने वाले लेफ्ट रेडर ही है, ठीक ठाक रहा है अभी तक का इनका परफॉर्मेंस ज़्यादा अच्छा रहा नहीं है, मौका भी उतने ही मिले हैं। दीपक नरवाल रेडर है जो कि चार और एक हमें रेडिंग से पॉइंट निकलते हुए दे रहे हैं, इंपॉर्टेंट प्लेयर है और अच्छे प्लेयर हो सकते हैं। जीएल आप इन्हें ज़रूर ट्राई कर सकते हो क्रेडिट बचाने के इसमें। देन गाइस आगे अगर मैं बात करूँ तो बेंगलुरु बुल्स के डिफेंसिव यूनिट से मैं बात करूँगा। मयूर कदम जो कि राइट कवर से हमें डिफेंसिव करते हुए नजर आएंगे, इनका अगर आप फॉर्म देखोगे तो आपको ठीक ठाक नज़र आ रहा है। इंपॉर्टेंट प्लेयर है बट अभी तक ज़्यादा कुछ अच्छा किया नहीं है इन्होंने। अब देखिए इनकी जो रेडिंग यूनिट रहने वाली है मोस्ट प्रॉब्ली नंदल पे डिपेंडिंग रहने वाली है और एक अमन पे। सो अगर महेंद्र सिंह की बात करें तो डिफेंडर है, बहुत ज़्यादा अच्छे हैं। इन्होंने जो लास्ट के pro kabaddi लीग्स के जो सीजन गए बहुत तगड़े गए, बहुत ज़्यादा अच्छे गए, लेकिन इस सीज़न में अभी तक इन्होंने अच्छा कुछ किया नहीं है जो कि हम इन्हें याद रख सकें। मैंने इनको पैक भी किया था एक आध दो इसमें वाइस कप्तानी भी दी है जीएल खेलते वक्त, लेकिन फ्लॉप ज़रूर हुए, मुझे बहुत निराश किया इन्होंने। इंपॉर्टेंट प्लेयर अगर चल जाते तो मैं अभी भी बता रहा हूँ बहुत तगड़े हो गए। सौरभ दंदल जो कि राइट कॉर्नर से हमें यहाँ पर डिफेंडिंग करते हुए नजर आएंगे, एक बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर है, हर मैच में हमें अच्छे पॉइंट्स निकाल के दे रहा है। वो अगर आप देखोगे अमन जो कि लेफ्ट कॉर्नर से रहेंगे, राइट और लेफ्ट कॉर्नर इनके जो है वो जो डैश करके जो यहाँ पर हमें अच्छे पॉइंट्स देते हैं टैकल वगैरह करके, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं वो। और ये दोनों है कंसिस्टेंसी के साथ हमें पॉइंट्स निकाल के दे रहे हैं जो कि बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। बेंच से अगर हम देखेंगे तो मोहित शेरावत जो कि लेफ्ट कवर से रहने वाले, अभी तक ठीक ठाक रहा है, मौका ज़्यादा मिला नहीं, लेकिन जब जब मिला है ठीक ठाक कुछ परफॉर्मेंस किया है। और अंकित डिफेंडर मौका मिलने के बावजूद भी अच्छे कुछ अच्छा कुछ खेले नहीं है, बट हम इनसे अच्छा एक्सपेक्ट कुछ कर सकते हैं। सो गाइस ऐसा आपको देखने मिल रहा है, मैंने आपको सारी इन्फॉर्मेशन बता दी है सारे प्लेयर्स के बारे में। मैं आशा करता हूँ आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया। अगर आपने अभी तक एक लाइक ज़रूर कर दिया होगा, अगर नहीं किया तो अभी कर दीजिए, जिससे आपको बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। आगे अगर मैं बात करूँ तो अभी ड्रीम इलेवन टीम के बारे में हम थोड़ी सी बात करेंगे। तो गाइस जैसे कि आप देख सकते हो फिलहाल और टेम्प्रेरी के लिए कुछ ऐसी हमारी टीम बनी है। डिफेंडिंग सेक्शन से मैं ले लिया अमन और नंदल को, फिर यहाँ पर प्रवेश को भी लिया हुआ है, ऑलराउंडर सेक्शन से सागोरिया को लिया हुआ है, भरत टू को लिया हुआ है, रीडिंग सेक्शन से पवन शेरावत और सी रंजित को लिया हुआ है। अगर आप चाहो तो आप यहाँ पर सिंपली वाइस कैप्टनसी सांगोरिया को दे सकते हो और एल्स अमन नहीं तो नंदल दोनों में से किसी एक को भी दे सकते हो। मैं फिलहाल गया हूँ भरत के साथ जो कि प्योर और जनरल ऑलराउंडर है और बोथ साइड रेडर है ये। सो बहुत ज़्यादा अच्छे प्लेयर है और हमें दोनों तरफ से पॉइंट्स निकाल के देते हैं, प्लस कंसिस्टेंसी क्या दे रहे हैं इन्हें पॉइंट्स। इंपॉर्टेंट प्लेयर है। कैप्टनसी में तो मुझे नहीं लगता किसी को कोई डाउट होगी और इंपॉर्टेंट प्लेयर ये रहने वाले। इनके अलावा अगर आप चाहो तो आप किसी और को भी ले सकते हो। मैंने सारी इन्फॉर्मेशन आपको वीडियो में बता दी है कौन सा प्लेयर को कब लेना है एंड ऑल, आप उन्हें ज़रूर रोटेट कर सकते हो। फाइनल में टीम मिलेगी आपको बाय टेलीग्राम चैनल में। All the best for this match and have a nice day guys.